सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स बजट सैमसंग और रियलमी की तरफ से। सैमसंग का M02 ये आपको मिल जाएगा दोस्तों 8000 का, दूसरी तरफ है रियलमी का Narzo 30A ये आपको मिल जाएगा 9000 का। लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रियलमी ने, तो दोस्तों दोनों में 1000 का ही फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं 8000 में सैमसंग के M02 के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी इसके साथ आपको टाइप सी केबल तो नहीं दी गई, अगर होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी दोस्तों क्वालिटी जो है डेटा केबल की वो बहुत अच्छी है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इसके साथ आपको सिंपल साढ़े सात वाट का ही चार्जर मिलता है। वैसे रेट के हिसाब से आपको चार्जर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। चार्जर की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है सैमसंग Galaxy M02 के साथ 8000 में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। बस मुझे इसमें एक ही कमी लगी, अगर टाइप सी केबल होती तो काफ़ी अच्छा रहता। बाकी कवर भी इसके साथ आपको नहीं दिया गया। चलिए देखते हैं अगर आप 1000 ज़्यादा खर्च करते हैं तो Narzo 30A के साथ क्या-क्या दिया गया है 9000 में। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ भी आपको नहीं दिया गया, ये दोनों में कमी है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी भी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और दोस्तों बड़ा फ़र्क ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, ये mobile type C cable support करता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो ये इसमें दूसरा बड़ा फ़र्क है, चार्जर फास्ट दिया गया है बॉक्स के अंदर ही। तो दोस्तों देखा जाए ये सारा सामान आपको मिलता है Narzo 30A के साथ। दो चीज़ों में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है, एक तो टाइप सी केबल दी गई है, दूसरा चार्जर फास्ट है और कीमत में 1000 का ही फ़र्क है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको Narzo 30A के साथ ही ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है Narzo 30A ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन तो मिलता है वैसे सेम क्वालिटी के अंदर, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है। तो स्क्रैचेस दोनों के बैक पैनल पर बहुत ज़्यादा कम आते हैं, क्वालिटी डिज़ाइन की दोनों की बढ़िया है। बाकी सैमसंग के M02 का डिज़ाइन आपको थोड़ा सिंपल ही मिल जाता है, छोटी छोटी लाइनिंग्स दी गई हैं, ब्लू कलर आप देख सकते हैं इसका कैसा लग रहा है। वहीं दूसरी तरफ आपको थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा डिज़ाइन मिल जाता है Narzo 30A के अंदर। इसी के साथ दोस्तों बात करें कैमरे के बारे में तो सैमसंग के M02 में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका 5 मेगापिक्सल का।
दोस्तों एक बड़ी कमी ये है, इस मोबाइल के अंदर आपको 8000 में फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Narzo 30A में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 13 मेगापिक्सल का, दूसरा 2 मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, ये खूब इसके अंदर आपको मिल जाती है। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको रेट के हिसाब से वैसे दोनों ही मोबाइल्स के अंदर नॉर्मल ही दी गई है। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो वैसे दस हज़ार के बजट में और ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं इन दोनों से ज़्यादा बढ़िया कैमरे वाले। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Narzo 30A का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया क्योंकि लुक वाइज डिज़ाइन इसका ज़्यादा बढ़िया है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो सैमसंग के अंदर भी और नार्जो के अंदर भी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ एक जैसा दिया गया है, साढ़े छः इंच का। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले मिल जाती है। तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे हैं और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। लेकिन एक्चुअल में जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो Galaxy M02 के अंदर आप ऐसे ऊपर नीचे स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको सैमसंग का वन you आई दिया गया है। अंदर से यूज़ करने में ये मोबाइल बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। Narzo 30A के अंदर आप इसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों यूज़ करने में इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया लगता है सैमसंग का M02 ही। यूज़र इंटरफेस इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है Realme Narzo 30A से। अब दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ कि डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो दोस्तों अगर आप डिज़ाइन देखेंगे डिस्प्ले का तो वो दोनों के अंदर आपको एक जैसे ही मिल जाता है, नॉच वाला। एजिस बेजल्स भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं दोनों के अंदर। तो डिस्प्ले का साइज़ डिज़ाइन तो दोनों में एक जैसा है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के अगर आप कलर्स देखेंगे तो आपको सैमसंग के अंदर और ज़्यादा बेटर दिए गए हैं। डिस्प्ले के कलर्स को लेकर सैमसंग की डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी है और ब्राइटनेस अगर आप देखेंगे तो आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है Narzo 30A के अंदर। तो डिस्प्ले के कलर्स में सैमसंग का M02 अच्छा है और ब्राइटनेस को लेकर Narzo 30A दोनों में एक एक खूबी है डिस्प्ले में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको खूबी ये मिल जाती है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों के अंदर ही खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है बिल्कुल सेम जगह पर दोनों मोबाइल्स के अंदर। बाकी Narzo 30A के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है जो M02 के अंदर नहीं मिलता। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। Narzo 30A में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है बैक पैनल पे। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज आपको दोनों के अंदर बराबर मिल जाती है। इस चीज़ में M02 ज़्यादा बढ़िया है, कीमत भी एक हज़ार कम है इसकी, और इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज Narzo 30A के बराबर दी गई है। दोनों ही के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है। इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं, दोनों एक जैसे हैं।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो सैमसंग के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, Narzo 30A के अंदर आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया है और भी ज़्यादा अच्छा है Realme Narzo 30A, क्योंकि इसके साथ आपको बैटरी तो ज़्यादा अच्छी मिलती ही है। इसी के साथ आपको टाइप सी केबल और चार्जर फास्ट दिया गया है बॉक्स के अंदर ही। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो सैमसंग के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का six seven three nine processor, Narzo thirty A के अंदर आपको मिल जाता है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, हैंग होने की दिक्कत नहीं चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में बहुत ज़्यादा बढ़िया है Realme Narzo 30A। Processor इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है सैमसंग से। हैंग होने की दिक्कत इसके अंदर आपको कम देखने को मिलेगी सैमसंग के M02 के कंपैरिजन में। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको सैमसंग पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे, और इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो वैसे डिस्प्ले के अंदर दोनों अच्छे हैं। पर्सनली वैसे मुझे ज़्यादा बढ़िया लगा सैमसंग का M02 ही, हालांकि इसके अंदर ब्राइटनेस कम है लेकिन कलर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। तो अच्छी डिस्प्ले के लिए आप सैमसंग लीजिएगा, क्वालिटी इसके अंदर आपको डिस्प्ले की काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप Narzo 30A खरीदिएगा। डिज़ाइन को लेकर ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है, क्वालिटी भी डिज़ाइन की ज़्यादा अच्छी दी गई है और देखने में भी इसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसी के साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसके अंदर आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप Narzo 30A खरीदिएगा इस चीज़ के लिए भी। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप Narzo 30A खरीदिएगा। बैटरी में यही मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है, टाइप सी केबल और फास्ट चार्जर भी मिल जाता है इसके साथ। और दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो भी आप Narzo 30A ही खरीदिएगा। इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दी गई है सैमसंग के M02 से। परफॉर्मेंस में बहुत ही ज़्यादा बड़ा फ़र्क है इन दोनों के अंदर, Narzo 30A बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों में है दोस्तों। देखा जाए तो सैमसंग के अंदर आपको दो चीज़ें अच्छी मिलती हैं। M02 के अंदर आपको एक तो यूज़र इंटरफेस बढ़िया दिया गया है, अंदर से चलाने में ये मोबाइल बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है, और दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी दी गई है। लेकिन इसके अंदर कमियाँ भी ज़्यादा है, फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया, प्रोसेसर इतना अच्छा नहीं मिलता, और Narzo 30A के अंदर आपको क्वालिटी वाइज काफ़ी चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाती हैं। एक तो डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा है, क्वालिटी में भी फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, चौथा इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी दी गई है और चार्जर भी फास्ट है टाइप सी केबल के साथ। दोस्तों क्वालिटी वाइज देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है Narzo 30A ही। Features इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं और कीमत में 1000 का ही फ़र्क है। तो मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है तो आप Narzo 30A खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है। पर्सनली मुझे यही पसंद आया Narzo 30A। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।